Hello students, welcome to AffairsCloud. My name is Vikas Rana. Students, हम best of the best current affairs provide करते हैं। आप हमारी एप्लीकेशन कैरियर क्लाउड को जाके चेक कर सकते हैं, जहां पर आप इजीली आपको वेरियस कोर्सेज देखने को मिलेंगे, क्विजेज अटेम्प्ट करने को मिलेंगी, पीडीएफ्स मिलेंगी, जो कि आपकी प्रिपरेशन में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली हैं। हमारा जो सेशन है, हमारा जो कोर्सेज है, ये क्यों टॉप नॉच रहते हैं? क्योंकि जो हमारी एप्लीकेशंस हैं, हम यहाँ को वेराइटी ऑफ क्वेश्चंस प्रोवाइड करते हैं, वेराइटी ऑफ नोट्स प्रोवाइड करते हैं, जहाँ पर आपको कॉन्टेंट मिलेगा both Hindi as well as English में। आपको क्या करना है, हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है गूगल ऐप स्टोर से, जो कि आप इजीली कैरियर्स क्लाउड के नाम से सर्च करके डाउनलोड कर सकते हैं। And once you have downloaded, आपको लॉगिन करना पड़ेगा with your Gmail ID. And login करने के बाद आपको हमारी जो भी कोर्सेज हैं वो यहाँ पर आपको सारे देखने को मिलेंगे। जो भी आपको क्विज अटेम्प्ट करनी है वो देखने को मिलेगी, आपको ई बुक्स मिलेंगी, यहाँ पर पाथ मिलेंगे आपको। एंड जैसे मैंने आपको बताया, हम डेली बेसिस पे, वीकली बेसिस पे और मंथली बेसिस पे करंट अफेयर्स अपलोड करते हैं, both in Hindi as well as English language. यहां पर आप देखेंगे जो डेली बेसिस पे आपको नोट्स प्रोवाइड किए जाएंगे, फिर आप यूट्यूब पे वीडियो देख सकते हैं, उसके बाद आप आके इस एप्लीकेशन पे क्विज अटेम्प्ट कर सकते हैं डेली बेसिस पे, जो कि बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाले है। सिमिलरली वीकली बेसिस पे भी आप ये करेंगे, जो करंट अफेयर्स हैं उसकी आपको पीडीएफ मिलेगी एंड आप क्विज अटेम्प्ट कर सकते हैं वीकली बेसिस पे भी, जो कि आपकी प्रिपरेशन को एक स्टेप आगे लेके जाएगा। एंड फिर ऐसे ही जो मंथली बेसिस पे आपको हंड्रेड क्वेश्चंस की इंपॉर्टेंट पीडीएफ मिलेगी, वो आप रिविजन के लिए एक बहुत अच्छा सोर्स रहेगा आप सभी स्टूडेंट्स के लिए जो गवर्नमेंट एग्जाम एस्पिरेंट्स हैं। इसी के साथ साथ आप देखेंगे हम बैंकिंग और इकोनॉमी के करंट अफेयर्स प्रोवाइड करते हैं आपको, हम state wise current affairs provide करते हैं, चाहे वो उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, त्रिपुरा, तेलंगाना, कोई भी स्टेट हो। नॉट जस्ट दिस फ्रेंड्स, इसी के साथ साथ देखेंगे हम आपको टॉपिक वाइज करंट अफेयर्स भी प्रोवाइड करते हैं और ये टॉपिक्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। टॉपिक्स देखें तो जैसे important days, national affairs, international affairs, sports, defence, science and technology, apps and web portals, name the topic और आपको उस टॉपिक के यहाँ पे करंट अफेयर्स देखने को मिलेंगे। जो भी गवर्नमेंट स्कीम्स लॉन्च की जाती हैं, जो भी एमओयू साइंस किए जाते हैं, जो भी इंडेक्सेस एंड रिपोर्ट्स आती हैं, वो सारी हमारे द्वारा कवर की जाती हैं, ताकि स्टूडेंट को one of the best experience मिल सके करंट अफेयर्स का और उनको इधर उधर ढूंढना ना पड़े कॉन्टेंट, जहां पर हम आपको सारा कॉन्टेंट एक ही जगह पे प्रोवाइड करा देते हैं।
हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बहुत इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स डिस्कस करेंगे फर्स्ट वीक ऑफ फरवरी के। सेशन काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, तो एंड तक बने रहिएगा और नोट्स ज़रूर बनाइएगा। नोट्स बनाएंगे तो एग्जाम से पहले रिवीजन करने में बहुत ज़्यादा आपको हेल्प मिलने वाली है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अभी रिसेंटली एक एक्सरसाइज हुई थी तोपची नाम से।
ठीक है, इंडियन आर्मी की एक्सरसाइज थी तोपची। ये एक एनुअल एक्सरसाइज थी to show the demonstration of fire power and training exercise. ये किसके द्वारा कंडक्ट कराई गई थी? तो स्कूल ऑफ आर्टिलरी के द्वारा इस एक्सरसाइज को कंडक्ट कराया गया था in the month of January. ठीक है, फिर पूछा जा रहा है कि ये कहाँ पे हुई थी। अगर ये पूछा जाए तो ये स्कूल ऑफ आर्टिलरी ये कहाँ पर है? महाराष्ट्र में ये स्कूल रहेगा जहाँ पर इस एक्सरसाइज को कंडक्ट कराया गया था। फिर इसी में आपको याद रखना है, यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि किस स्टेट में कराई गई थी, तो जैसे अभी हमने देखा महाराष्ट्र में इस एक्सरसाइज को कंडक्ट कराया गया था in the Devlali fire field firing range, जो कि नासिक महाराष्ट्र में रहेगा। और एक्सरसाइज का नाम है तोपची, स्कूल ऑफ आर्टिलरी के द्वारा इसको कंडक्ट कराया गया था। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करते हैं अभी यूनाइटेड नेशन। देखो इसको मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ, ये बेसिकली एक रिपोर्ट है World Food Programme, World Health Organization, UNICEF and your FAO, जो कि यूनाइटेड नेशन का ही आर्म है, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, इनके द्वारा एक रिपोर्ट रिलीज की गई जिसमें बताया गया कि जो फूड इनसिक्योरिटी है ना वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। आपने देखा बिकॉज ऑफ द वॉर, फिर जो यूक्रेन में और रशिया में वॉर चल रही है इसकी वजह से आपने देखा वीट का जो एक्सपोर्ट है पूरी वर्ल्ड में, या फिर वीट का जो एक डिमांड है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी, क्योंकि रशिया और यूक्रेन वीट एक्सपोर्ट करता था टू वेरियस नेशन, तो वो बंद हो गया तो डिमांड बढ़ गई, और जहाँ पे डिमांड बढ़ी तो वहाँ पे हमने देखा कि फूड इनसिक्योरिटी बढ़ी। फिर आपने देखा इन्फ्लेशन की वजह से जो प्राइस है खाने के वो बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं। आप पाकिस्तान का एग्जांपल लेके चलेंगे तो आप देखेंगे कि पाकिस्तान में काफ़ी सारी वीडियो सरफेस हुई थी कि जो दिखाती हैं कि लोग वहाँ पर मर रहे हैं just for a bag of wheat. वहाँ पर आप देखेंगे 200 से लेके 300% आपकी इन्फ्लेशन देखने को मिलेगी। किसी भी फूड प्राइस आप उठा के देख लीजिए, कोई भी आप, चाहे आप सेब उठा के देख लो, चाहे आप कोई आलू उठा के देख लो, उसका जो प्राइस होगा ना वो 200 से 300% बढ़ चुका है। और ये बहुत ज़्यादा एक सिचुएशन ख़राब होते जानी है। आने वाले टाइम में आप देखेंगे जो क्राइसिस है वो और ज़्यादा बढ़ जाएगी। Not just in Pakistan, all around the world आप इसको देखेंगे कि फूड इनसिक्योरिटी बढ़ती जा रही है। ठीक है, नेक्स्ट, नेक्स्ट आते हैं। अगर मैं आपसे पूछूं किस स्टेट के द्वारा पहला G twenty education working group meet को अभी कंडक्ट कराया गया था, आई रिपीट, पहला G twenty education working group meet, ये G twenty first G twenty education working group meet किसके द्वारा होस्ट कराया गया था? तमिलनाडु के द्वारा इसको होस्ट कराया गया था। ठीक है, और यहीं पे ये तो हो गया एजुकेशन वर्किंग ग्रुप मीट। अगर मैं पूछूं पहला G twenty energy transition Energy transition working group meet ये कहां पर हुई थी? तो ये बैंगलोर में हुई थी। ठीक है, कहां पे हुई थी? बेंगलुरु में इसको कंडक्ट कराया गया था। फिर किस स्टेट के द्वारा अभी एक प्रोग्राम लॉन्च किया गया, वो है vision for all school eye health. I repeat, vision for all school eye health, ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया था? गोवा गवर्नमेंट के द्वारा इसको लॉन्च किया गया था। फ्लोरिकल्चर मिशन, फ्लोरिकल्चर मिशन ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया था? किस स्टेट के द्वारा? असम के द्वारा इसको लॉन्च किया गया। ठीक है, फिर अगर मैं बात करूं आंध्र प्रदेश की नई कैपिटल का नाम क्या रखा गया है? विशाखापट्टनम। और याद रखेंगे अभी मार्च महीने में आंध्र प्रदेश में ग्लोबल इन्वेस्टर समिट होगी। जैसे अभी यूपी में अभी हमने देखने को मिला था ग्लोबल इन्वेस्टर समिट जो कि लखनऊ में हुई थी in the month of Feb, ऐसे ही आपकी आंध्र प्रदेश में आपकी विशाखापट्टनम में, आंध्र प्रदेश में आपकी मार्च महीने में ग्लोबल इन्वेस्टर समिट देखने को मिलेगी। सिमिलरली अगर मैं आपसे भी पूछूं जी ट्वेंटी की science twenty, S twenty, G twenty में ही आपका साइंस ट्वेंटी आ गया, साइंस ट्वेंटी की इंसेप्शन मीटिंग ये कहां पर हुई थी? ये भी आपकी पुडुचेरी में हुई थी। ठीक है, जी ट्वेंटी की एस ट्वेंटी पार्ट जो कि साइंस ट्वेंटी आ गया, इसकी जो पहली मीट हुई कहां पर? पुडुचेरी में हुई। ठीक है, फिर याद रखेंगे मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस आपका लार्जेस्ट बायर बन गया है किस चीज का? ऑफ एमएसएमई गुड्स 2022 के लिए। नेक्स्ट पे आ जाते हैं, which company recently emerged as the India's first payment player to process CBDC. CBDC क्या आपका सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी, इसी को हम डिजिटल रूपी भी बोलते हैं और याद हो तो इसको हम ई रूपी के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, और याद रखेंगे ई रूपी आपका रिटेल फॉर्मेट में लॉन्च किया गया था और एक होलसेल फॉर्मेट में लॉन्च किया गया था। ठीक है, इनका डिफरेंस क्या होता है नॉर्मल रुपीज और ई रूपी के बीच में कि अगर आपको ई रूपी अपने बैंक में रखेंगे तो आपको इंटरेस्ट नहीं मिलेगा, कोई भी इंटरेस्ट नहीं मिलेगा। ठीक है, ऐसे ही याद रखेंगे वो पहला पेमेंट गेटवे प्लेयर कौन सा बन गया है टू प्रोसेस सीबीडीसी, वो है आपका सीसी अवेन्यू। ठीक है, option two is correct, CC Avenue. Next, अभी रिसेंटली किस इंश्योरेंस कंपनी ने पे एज यू ड्राइव एक इंश्योरेंस पॉलिसी लॉन्च की है जो कि आप कितने किलोमीटर्स ड्राइव करते हैं उसके बेसिस पे आपका इंश्योरेंस बता करेगी। तो ये कौन सी रहेगी कंपनी? वो है न्यू इंडिया एश्योरेंस कंपनी। इन्हीं के द्वारा ये एक pay as you drive vehicle insurance policy launch की गई to offer premiums based on the usage of vehicle. Correct option, option 5। फिर यहीं पर आपको डिस्काउंट मिलेंगे, आप कैसे ड्राइव करते हैं गाड़ी, ठीक है। फिर आपको अगर रिन्यू कराना है अपना इंश्योरेंस उस पर डिस्काउंट, फिर अपना जो आपका डिस्टेंस लिमिट के बाद अगर आप ट्रैवल करते हैं उस पर आप ऑनलाइन अपना इंश्योरेंस को बढ़ा सकते हैं, ठीक है, जीरो डेप्रिसिएशन ले सकते हैं। ये सारी चीज़ें यहाँ पे भी फैसिलिटी प्रोवाइड की गई। नेक्स्ट आ जाता है international monetary fund IMF. Headquarter कहाँ पर है आईएमएफ का? वॉशिंगटन डीसी में। वर्ल्ड बैंक का भी हेडक्वार्टर कहाँ पर है? वॉशिंगटन डीसी में। और अभी रिसेंटली आईएमएफ के द्वारा इंडिया की जो ग्रोथ रेट प्रोजेक्ट की गई है फॉर इन द ईयर 2022 थी 6.8% की, लेकिन अब जो 2023 में इंडिया की जीडीपी ग्रोथ रेट प्रोजेक्ट की जा रही है वो 6.8% से डिक्लाइन करके कितनी की गई है? 6.1%। वेरियस रीजन है, वॉर लाइक सिचुएशन, ठीक है, पूरी दुनिया में। फिर आप देखेंगे इन्फ्लेशन इतना ज़्यादा बढ़ा हुआ है, रिसेशन की बातें चल रही हैं हर जगह। इंडिया ऑल दो पूरी एमर्जिंग आप देखेंगे जो डेवलप्ड नेशन है वहां पर बात की जा रही है रिसेशन आएगा, लेकिन स्टिल इंडिया स्ट्रॉन्ग खड़ा है और ये 6 से 8% के बीच में ग्रो करने की बात कर रहा है, जहां पे आईएमएफ ने प्रोजेक्ट किया कि इंडिया 6.1% से ग्रो करेगा। ग्लोबल ग्रोथ रेट की मैं बात करूं तो 2 से 3% के बीच में ग्लोबल ग्रोथ रेट यहां पर रहेगा। नेक्स्ट पे आते हैं, ICC women's under 19 T twenty world cup हुआ था अभी रिसेंटली, कहां पर हुआ था, किस कंट्री के द्वारा होस्ट किया गया था? तो साउथ अफ्रीका के द्वारा आपका आईसीसी का women's under 19 T twenty world cup हुआ था। और पहली बार फॉर द फर्स्ट टाइम ये किसने जीता? हमारा इंडिया ने ये पहली बार ये जीता। किसको हरा के फाइनल्स में? इंग्लैंड को फाइनल में हरा के ये कप जीता। तो ऑप्शन 3 करेक्ट है। नेक्स्ट पे आ जाते हैं। नेक्स्ट अगर आपसे पूछा जाए अभी रिसेंटली लाडली बहिना, लाडली बहना ये स्कीम किसके द्वारा लॉन्च की गई? मध्य प्रदेश के द्वारा लाडली बहना स्कीम को लॉन्च किया गया, ठीक है। फिर जरा बताओ अभी जी ट्वेंटी की साइबर सिक्योरिटी एक्सरसाइज ड्रिल ये कहां पर हुई थी? जी ट्वेंटी की साइबर सिक्योरिटी एक्सरसाइज ड्रिल ये कहां पर हुई थी? जी ट्वेंटी की साइबर सिक्योरिटी एक्सरसाइज ड्रिल ये कहां पर हुई थी आपकी? ये आ, किसके द्वारा इनॉग्रेट कराई गई थी? कौन सी मिनिस्ट्री के द्वारा? Ministry of electronics information and technology के द्वारा, ठीक है। Visit India, visit India year 2023 ये किसके द्वारा इनॉग्रेट किया गया? जी किशन रेड्डी जी के द्वारा इसको इनॉग्रेट किया गया। फिर इसी के साथ साथ बताओ अभी रिसेंटली अडानी ने, अडानी ग्रुप ने कौन से पोर्ट को एक्वायर किया 1.2 बिलियन डॉलर के लिए? वो है हाइफा पोर्ट को एक्वायर किया फॉर 1.2 बिलियन डॉलर। फिर पहली टूरिज्म पहली टूरिज्म वर्किंग ग्रुप मीटिंग कहां पर हुई? गुजरात में हुई थी। पहली टूरिज्म वर्किंग ग्रुप मीटिंग कहां पर हुई? गुजरात में हुई। फिर इंडिया ने या फिर किसको वेलकम किया, कौन सी कंट्री ने इंटरनेशनल सोलर अलायंस को ज्वाइन किया? वो है कॉन्गो। इंटरनेशनल सोलर अलायंस की बात करें 2015 में लॉन्च हुआ था। इंडिया एंड फ्रांस के द्वारा मिलकर इसको लॉन्च किया गया था। और हेडक्वार्टर कहां पर रहेगा इसका? गुरुग्राम, हरियाणा में। ठीक है, नेक्स्ट फिर जरा बताओ ग्लोबल एनर्जी मीट किसने होस्ट की? इंडिया ने होस्ट की। ग्लोबल एनर्जी मीट कहां पर होस्ट की? बेंगलुरु में इसको होस्ट किया था। ठीक है, फिर इसी के साथ साथ बता दो अभी एक व्हाट्सएप चैटबॉट लॉन्च किया गया है। व्हाट्सएप चैटबॉट लॉन्च किया गया दिल्ली के द्वारा, और क्या नाम रहेगा उस चैटबॉट का? वो है बाल मित्रा। क्या है ये? जो बच्चे हैं उनके प्रोटेक्शन के लिए child Delhi child rights body के द्वारा या फिर हम कहें दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा ये व्हाट्सएप चैटबॉट बाल मित्रा नाम से लॉन्च किया गया। Next, when was Martyrs Day 2023 also known as Sarvodaya Day observed? देखो सर्वोदय डे बोलें या मार्टर्स डे बोलें, कब ऑब्जर्व किया जाता है ये आपका? ये ऑब्जर्व किया गया 30 जनवरी को। और याद रखेंगे इसी को हम एक और नाम से जानते हैं, वो है शहीद दिवस। ठीक, लेकिन एक और इंपॉर्टेंट चीज याद रखेंगे कि शहीद दिवस एक बार और ऑब्जर्व किया जाता है, वो है आपका, पहले इसको नेक्स्ट पे नहीं जाते हैं, भूल जाओ मैंने कुछ बोला, सिर्फ याद रखो मार्टर्स डे सर्वोदय डे कहा जाता है, शहीद दिवस जो कि 30 जनवरी को ऑब्जर्व किया जाता है। ठीक, it is to pay tribute to all those people who sacrificed their lives for India. इसी के साथ साथ इसी दिन 30 जनवरी को महात्मा गांधी की डेथ एनिवर्सरी भी ऑब्जर्व की जाती है और 2023 में ये आपकी 75वीं डेथ एनिवर्सरी थी। ठीक, ये चीज क्लियर हुई। अब आते हैं दूसरे पे, एक बार और शहीद दिवस आपका ऑब्जर्व किया जाता है साल में, वो हो जाता है 23 मार्च को। जो 23 मार्च को आपका शहीद दिवस ऑब्जर्व किया जाता है, it is to recognise the sacrifice of three young freedom fighters, Bhagat Singh, Shivram Rajguru और सुखदेव थापर जी। और इनकी जो बर्थ एनिवर्सरी थी 2023 में याद रखेंगे वो नाइन्टी सेकेंड बर्थ एनिवर्सरी थी। मूविंग ऑन, मुगल गार्डन जो दिल्ली यूनिवर्सिटी के नॉर्थ कैंपस में है, इनका नाम चेंज करके क्या कर दिया गया है? गौतम बुद्धा सेनेटरी के नाम पे इसका नाम रखा गया है। नेक्स्ट, किसके द्वारा अभी प्रेस्टिजियस गंगाधर नेशनल अवार्ड्स दिया गया for poetry 2021 by Sambalpur university? Sambalpur university के द्वारा दिया गया गंगाधर नेशनल अवार्ड ये दिया गया। ये किस लिए अवार्ड होता है? ये पोएट्री के लिए दिया जाता है। तो अभी एक काफी फेमस मलयालम मलयालम पोएट केजी शंकरा पिलाई जी को सम्मानित किया गया Gangadhar national award for poetry से, ठीक है। और ये संबलपुर यूनिवर्सिटी के दिए द्वारा दिया गया, बिकॉज ये नॉट बिकॉज इनके द्वारा दिया गया on their fifty six foundation day, जो कि 10 जनवरी को होता है 2023 में, ठीक है। इसी के साथ साथ यहाँ पर 1 लाख रुपए, एक शॉल, एक साइटेशन और एक मोमेंटो से भी सम्मानित किया गया केजी शंकरा पिलाई जी को for the prestigious Gangadhar national award. Next पर आते हैं, इंडिया के NSA national security adviser and Jake Sullivan national security adviser of USA, इन दोनों के द्वारा मिलके अभी एक इंडिया इनिशिएटिव या फिर हम कहें initiative on critical and emerging technologies ICET पे बात करने की बात की गई। ये आईसीटी पूछा जा सकता है किन दो कंट्रीज के बीच में है, इंडिया और यूएसए। इंडिया के और यूएसए के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर के द्वारा मिलकर ये आईसीईटी लॉन्च किया गया, जो कि है initiative on critical and emerging technologies. Washington DC में इसको लॉन्च किया गया। इंडिया का पूछा जा रहा है एनएसए कौन रहेंगे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर इंडिया के, कौन है? अजीत डोभाल जी। यूएसए के जेक सुलिवान। नेक्स्ट, अभी किन पर्सनैलिटी को अपॉइंट किया गया है as a member of advisory committee of Srei infrastructure finance limited and Srei equipment finance limited का? तो अगर मैं बात करूं एडवाइजरी कमेटी के मेंबर कौन अपॉइंट किए गए हैं, वो है वी रामचंद्रन जी, ठीक है। और ये किन को रिप्लेस करेंगे? ये रिप्लेस करेंगे फरोख एन सूबेदार को। इनकी रिटायरमेंट हो गई है, ठीक है, और इन्हो-, इन्होंने अपनी पोजीशन से रिजाइन कर दिया है जनवरी 31 को, और वी रामचंद्र जी को अपॉइंट किया गया as a member of the advisory committee. Next, next पर आ जाते हैं, name the personality from India जिनको अभी रिसेंटली ऑनर किया गया लाइफ टाइम अचीवमेंट ऑनर से at the 2023 edition of the India UK achiever honours. India UK achiever honours के द्वारा, जो कि दो सौ, दो हज़ार तेईसवां एडिशन था, मतलब 2023 में हुआ था, किस इंडियन पर्सनैलिटी को यहाँ पे सम्मानित किया गया with the life time achievement award for his contribution to economic and political life? वो रहेंगे हमारे former prime minister of India doctor Manmohan Singh, ठीक है। डॉक्टर मनमोहन सिंह को अभी लाइफ टाइम अचीवमेंट ऑनर से सम्मानित किया गया at the 2023 edition of the India UK achiever honours. ये first of its kind celebration है ऑफ यूके इंडियाज एलुमनाई, जो कि 25 जनवरी को हुआ था, लंदन में हुआ था, यूके में हुआ था। फिर यहीं पे अगर पूछा जाए ये इंडिया यूके अचीवर ऑनर्स किसके द्वारा ऑर्गेनाइज कराया जाता है, तो N I S A U U K, ये है National Indian Standards and Alumni Union of UK, इनके द्वारा ऑर्गेनाइज कराया गया, ठीक है। और इन्होंने ही लाइफ टाइम अचीवमेंट ऑनर से सम्मानित किया गया डॉक्टर मनमोहन सिंह को एट लंदन यूके। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। As per the Asian water bird census अभी 2023 में हुआ था, जनवरी में हुआ था, पच्चीस, अ, बावन एविएशन स्पीशीज को ऑब्जर्व किया गया था, 52 एवियन स्पीशीज को ऑब्जर्व किया गया और इनको रिकॉर्ड किया गया in the e bird app. ये ई बर्ड ऐप बेसिकली आपका जो रियल टाइम डाटा है उसको मेंटेन करने का काम करती है, जो हेल्प करती है साइंटिस्ट को, रिसर्चर्स को फॉर द बर्ड ऑब्जर्वेशन। तो इस ई बर्ड ऐप में अभी 52 एवियन स्पीशीज को ऑब्जर्व किया गया, कहां पर? इन लद्दाख, और ये एशियन वाटर बर्ड सेंसस के द्वारा ये डाटा रिलीज कराया गया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट आ जाता है आपका Indian coast guard ICG day कब ऑब्जर्व किया जाता है? ऑन फर्स्ट ऑफ जनवरी ऑब्जर्व किया जाता है, ठीक। पूछा जा रहा है कौन से एडिशन का रेजिंग डे ऑब्जर्व किया गया ऑफ इंडियन कोस्ट गार्ड, तो ये फोर्टी सेवेंथ रेजिंग डे था ऑफ इंडियन कोस्ट गार्ड जो कि 1 फरवरी को ऑब्जर्व किया गया। और याद रखेंगे इंडियन कोस्ट गार्ड ये आपकी फोर्थ लार्जेस्ट कोस्ट गार्ड आती है इन द वर्ल्ड, जहां पर आप हम देखेंगे 158 शिप्स एंड 70 एयरक्राफ्ट है हमारे इंडियन कोस्ट गार्ड के पास। इंडियन कोस्ट गार्ड एस्टेब्लिश कब किया गया था? By the Indian coast guard act of 1978। तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे देखें तो option 2। Next, with which city was recently declared as the capital of Andhra Pradesh? Andhra Pradesh की कैपिटल सिटी कौन सी डिक्लेयर करी गई है? Visakhapatnam, by the chief minister of Y S of Andhra Pradesh Y S Jagan Mohan Reddy ji. फिर इन्हीं के द्वारा अभी एक ग्लोबल इन्वेस्टर समिट भी यहाँ पे लॉन्च करने की बात की गई 3-4 मार्च को 2023 में। ऑल्सो याद रखेंगे Andhra Pradesh is also one of the fastest growing Indian state with a fourteen eleven point four three percent gross state domestic product. Next, इसी के साथ साथ यहाँ पे ये भी याद रखिए 2019 में इनके द्वारा 3 कैपिटल्स डिक्लेयर की गई थी। विशाखापट्टनम को as the executive capital, Amaravati को as the legislative capital, Kurnool को एज द जुडिशियल कैपिटल, और अब वापस से विशाखापट्टनम को as the state capital declare कर दिया गया है। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे आरोहिणी इनिशिएटिव ट्रेनिंग प्रोग्राम की। इस प्रोग्राम को अभी किस स्टेट के द्वारा 746 कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय में ये लॉन्च किया गया for the safety and security of the girls. तो याद रखेंगे उत्तर प्रदेश में ये आपकी scheme Arohini initiative training programme को लॉन्च किया गया है for the safety and security in all the 746 Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya जो कि यूपी में रहेगा। ठीक है, ये कैंपेन आपका समग्र शिक्षा अभियान के अंडर काम करेगा, जहां पे वीमेन को एजुकेशन भी प्रोवाइड की जाएगी और उनकी सेफ्टी की भी बात की जाएगी।
अगर आरोहिणी इनिशिएटिव की बात करूं तो ये 2011 में लॉन्च किया गया था, जहां पर एजुकेशन की बात की गई है, वीमेन्स की, उनको एजुकेट करने की, उनको एम्पावर करने की यहाँ पे बात की गई। Next, which bank is the largest public share holder in the Yes Bank of February 2022? तो कौन सा bank largest public share holder बन गया है येस बैंक का? वो है आपका SBI, State Bank of India with 30% stake. ठीक, येस बैंक की मैं बात करूं तो managing director and chief executive officer कौन रहेंगे? वो है प्रशांत कुमार। इस्टेब्लिश कब किया गया? 2004 में इसको इस्टेब्लिश करा गया। हेडक्वार्टर कहां पर रहेगा? मुंबई, महाराष्ट्र में इसका हेडक्वार्टर रहेगा। नेक्स्ट पे आते हैं, नेम द बैंक जिसने रिसेंटली अनाउंस किया the implementation of first phase first phase of CBDC, central bank digital currency का, या फिर डिजिटल रूपी बोलें, ई रूपी बोलें, इसका फर्स्ट फेज इंप्लीमेंट करने वाला वो बैंक कौन सा बन गया? वो है कोटक महिंद्रा बैंक। और इसी के साथ साथ एक इंपॉर्टेंट चीज याद रखना, तीन सिटीज में इसको लॉन्च करने की बात की गई, दिल्ली में, मुंबई में और दिल्ली, मुंबई एंड अहमदाबाद। ये तीन जगह पे स्टेट पूछे तो महाराष्ट्र, दिल्ली तो यूटी हो गया और गुजरात, इन तीन जगह पे आपके ये लॉन्च करने की बात करी गई है। और अगर पूछें ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया है ई रूपी, तो आरबीआई। ये तो इजी क्वेश्चन है बट स्टिल याद रखेंगे। नेक्स्ट, अभी किस एयरपोर्ट पे आपके पीवीआर सिनेमास को लगाने की बात की गई और ऐसा फर्स्ट टाइम होगा कि किसी एयरपोर्ट पे पीवीआर सिनेमास को इस्टेब्लिश करा गया ताकि लोग वहां पे फ्री टाइम में मूवी देख सकें। ये पांच स्क्रीन का आपका पीवीआर सिनेमा यहाँ पे सेटअप करने की बात की गई, कहां पर? चेन्नई इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो कि चेन्नई तमिलनाडु में रहेगा। ठीक है, एंड ये पहला इंडिया का मल्टीप्लेक्स हाउस होगा जो कि एयरपोर्ट कॉम्प्लेक्स पे होगा। 1155 सीटिंग अरेंजमेंट होगी यहाँ पर। और ये तो हो गया चेन्नई इंटरनेशनल एयरपोर्ट की। ये जो आपको पहले दो एयरपोर्ट दिख रहे हैं ना, इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट और केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट, ये दो वो एयरपोर्ट हैं जो कि टॉप टेन इंटरनेशनल एयरपोर्ट की लिस्ट में अभी रिसेंटली आए थे, इनको लिस्ट किया गया था। Next, who was appointed as the first female prime minister of Equatorial Guinea? वो रहेंगी मुनेला रोका बॉटी। ठीक है, ऑप्शन थ्री करेक्ट रहेगा। नेक्स्ट, अभी USA based General Atomics Aeronautical Systems Incorporation, इन्होंने अपने प्रोजेक्ट्स पे वर्क करने की बात की इंडिया के साथ। किन प्रोजेक्ट्स पे ये बात करेंगे, वर्क करेंगे टुगेदर इंडिया के साथ मिलके? सेमीकंडक्टर्स, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और ड्रोन्स। तो ऑप्शन थ्री यहाँ पर करेक्ट होगा। इन तीनों प्रोजेक्ट्स पे यहाँ पर General Atomic Aeronautical System of US यहाँ पे वर्क करेगा इंडिया के साथ मिलके। ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट है, इसको मार्क करके चलेंगे फ्रेंड्स। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट बात कर रहे हैं हम Delhi Commission for Protection of Child Rights, इनके द्वारा एक व्हाट्सएप चैटबॉट लॉन्च किया गया था और हमने देखा था उस व्हाट्सएप चैटबॉट का नाम क्या था, for the protection of child, ये कौन सा है? बाल मित्रा। व्हाट्सएप चैटबॉट है तो ये टू वे कम्युनिकेशन रहेगा between the people and the child rights panel, ताकि लोगों की, बच्चों की यहाँ पे उनके साथ कॉन्टैक्ट रहे और उनके साथ कोई भी दिक्कत हो उनकी हेल्प की जा सके। आप यहाँ पे हेल्पलाइन नंबर भी देख सकते हैं, वो रहेगा आपका हेल्पलाइन नंबर nine three double one double five one three nine three, ये आपका हेल्पलाइन नंबर रहेगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट आ जाता है अभी माइक्रोसॉफ्ट कॉर्पोरेशन के द्वारा एक premium teen messaging offer launch किया गया बाय, जो कि पावर किया गया चैट जीपीटी के साथ। देखो सबसे पहले तो याद रखेंगे, अगर मैं चैट जीपीटी की बात करूं, ये किस कंपनी के द्वारा लॉन्च किया गया है? ओपन एआई के द्वारा इसको लॉन्च किया गया। ये एक चैट प्लेटफॉर्म है जहां पे आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के साथ चैट कर सकते हैं और यहां पर 2021 से पुराना सभी डाटा आपको मिल जाएगा, लेकिन 2021 के बाद से जो भी चीज़ें हुई हैं उसको इसके बारे में चीज़ नहीं पता होगी, लेकिन 2021 से पहले सारा डाटा इसके पास रहेगा। फिर याद रखेंगे अभी जो चैट जीपीटी की फुल फॉर्म है वो क्या रहेगी? Chat generative pre train transformer. I repeat, chat generative pre train transformer, ये आपका चैट जीपीटी रहेगा। ठीक, यहाँ पर टी की फुल फॉर्म पूछी गई तो टी आ जाता है आपका ट्रांसफॉर्मर। फिर इसी के साथ साथ एक और चीज याद रखेंगे, देखो इसके साथ एक चीज और याद रखेंगे यहाँ पर कि जो चैट जीपीटी है ना, इसको अब माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा क्या फंडिंग मिल गई है दस बिलियन डॉलर की, और ये जो दस बिलियन डॉलर की फंडिंग है ना बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी चैट जीपीटी को आगे बढ़ाने के लिए। और हमने देखा 2021 से पहले का डाटा नहीं है, चैट जीपीटी की हमने फुल फॉर्म देख ली, ट्रांसफॉर्मर इसकी टी की फुल फॉर्म देख ली। अब इसी के साथ साथ याद रखेंगे गूगल के को इसको जो चैट जीपीटी है ना इसको गूगल किलर के नाम से बोला जा रहा है, और गूगल के द्वारा भी अपना खुद का एक बार्ड बी ए आर डी नाम का आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस चैटबॉट लॉन्च किया गया। तो ये सारी चीजें आपको याद रखनी है। नेक्स्ट, नेक्स्ट पे आते हैं, उस मिनिस्ट्री का नाम बताओ जिसने रिसेंटली अभी एक एमओयू साइन किया एनर्जीज इंडिया लिमिटेड के साथ to develop waste energy and biomethanation project in cities with million plus population. One million plus population की सिटीज में आपका ये waste to energy biomethanation project को डेवलप किया गया है ताकि वहां पर जो वेस्ट है उसको एनर्जी में कन्वर्ट किया जा सके। और किस मिनिस्ट्री ने ये प्रोजेक्ट सेटअप किया? एनर्जी इंडिया लिमिटेड के साथ। तो वो रहेगी आपकी मिनिस्ट्री, कौन सी मिनिस्ट्री? वो है ministry of housing and urban affairs. तो ऑप्शन टू यहां पर करेक्ट रहेगा। Next, which bank has recently issued a work order to RailTel Corporation of India, जो कि रेलटेल है, to provide four G light long term connectivity to fifteen thousand offsite ATMs के लिए।
एटीएम्स आपके 4G कनेक्टिविटी पे चल सके। एलटीई होता है आपका लॉन्ग टर्म इवेल्युएशन इवोल्यूशन, ठीक है। तो किस बैंक ने अभी टाई अप किया रेलटेल के साथ ताकि आपके ये 4G कनेक्टिविटी की जा सके कुछ 15,000 एटीएम्स में, ये किस बैंक के द्वारा स्टेप लिया गया है? तो ये रहेगा आपका स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। जो टोटल कॉस्ट यहाँ पर खर्च करने की बात की गई वो है दो सौ तिरपन पॉइंट तीन पाँच करोड़ यहाँ पे लगाने की बात की गई। और ये जो 15,000 एटीएम्स में 4G कनेक्टिविटी प्रोवाइड की जाएगी, आने वाले 5 सालों में इसका काम पूरा होगा। Next, IndusInd International Holdings Limited IIHL, इन्होंने रिसेंटली अभी रिसीव किया preliminary approval from Reserve Bank of India to increase its ownership in IndusInd Bank to what percent? तो 26% तक इंडसइंड बैंक ने अपनी इक्विटी शेयर को बढ़ाने की बात की गई और इसके लिए उन्होंने परमिशन ली किससे? आरबीआई से उन्होंने परमिशन ली, ठीक है। एज अ रिजल्ट अगर हम बात करें जो ये इंडसइंड इंटरनेशनल होल्डिंग्स लिमिटेड है, ये किसकी सब्सिडरी है? ये हिंदुजा ग्रुप की सब्सिडरी है। और इन्होंने फिर एज अ रिजल्ट यहाँ पर 10,000 करोड़ रुपए इन्वेस्ट करने की बात करी, कंट्रीब्यूट करने की बात करी टू इंडसइंड बैंक। तो करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन 1। नेक्स्ट, नेक्स्ट अगर आपसे पूछूं अभी यूके में किनको लाइफ टाइम अचीवमेंट ऑनर से सम्मानित किया गया था और वो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैं इंडिया के, कौन रहेंगे वो? वो हैं डॉक्टर मनमोहन सिंह। और उनकी पॉलिटिकल एंड जो इकोनॉमिक रिलेटेड रिफॉर्म्स थे, उन्होंने जो उससे रिलेटेड काम करा, उसके लिए यहाँ पर इनको ये लाइफ टाइम अचीवमेंट ऑनर से सम्मानित करा गया। ठीक, फिर अभी रिसेंटली एक एक्सरसाइज हुई थी ट्राई शक्ति प्रहार, कहाँ पर हुई थी ये एक्सरसाइज और किसके द्वारा कैरी आउट कराई गई थी? तो ये आपकी एक्सरसाइज इंडियन आर्मी के द्वारा कराई गई थी। और लोकेशन क्या रहेगी जहां पे हुई थी? वेस्ट बंगाल में ये एक्सरसाइज आपकी कंडक्ट कराई गई थी। ठीक, अभी वो कौन सा प्लेनेट बन गया जिसके सबसे ज्यादा मून्स हैं? पहले आपका सैटर्न हुआ करता था, लेकिन अब 12 कुछ नए मून्स डिस्कवर किए गए हैं जुपिटर के, और जुपिटर सबसे ज्यादा प्लेनेट, वो सबसे एक वो लौता प्लेनेट या फिर एक वो प्लेनेट बन गया जिसके सबसे ज्यादा मून्स हैं। Maximum number of moons in our planet किसके रहेंगे? वो है जुपिटर के। ठीक है, अभी किस इंडियन क्रिकेटर ने इंटरनेशनल क्रिकेट से रिटायरमेंट ले ली है? वो है मुरली विजय। कौन है वो? मुरली विजय। ठीक है, फिर इसी के साथ साथ बताओ अभी किस इंडियन रेसलर को जारगेब ओपन 2023 में ब्रॉन्ज मेडल मिला? जारगेब ओपन 2023 में किस इंडियन रेसलर को ब्रॉन्ज मेडल मिला? वो रहेंगे अमन शेहरावत। क्वेश्चन ऐसे पूछ सकते हैं, जारगेब ओपन अभी टूर्नामेंट 2023 में किस इवेंट के लिए हुआ था? तो वो रेसलिंग के लिए हुआ था।
ठीक है, फिर इसी के साथ साथ 2027 में Asian cup, football Asian cup 2027 का कौन सी कंट्री होस्ट करेगी? सऊदी अरेबिया होस्ट करेगी। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, मार्क करके चलेंगे। फिर इसी के साथ साथ जरा बता दो इंडियन कोस्ट गार्ड डे कब ऑब्जर्व किया गया? फर्स्ट फेब को हमने Indian coast guard day observe करा। Next, meeting of the US India civil joint working group was held between India और यूएस के बीच में अभी एक मीटिंग डिस्कस हुई ताकि आने, देखो आने वाला जो फ्यूचर है ना हमारा टेक्नोलॉजी बेस्ड होने वाला है। क्या आप ये सब एग्री करते हैं? बिल्कुल। आप किसी भी फील्ड में देख लीजिए, अब जैसे पहले टेक्नोलॉजी होता था, अब क्या हो गया आपका, इसको मिला दिया है अलग-अलग सेक्टर से। जैसे फाइनेंस में इसको जोड़ देते हैं तो क्या हो जाता है, फिनटेक। एजुकेशन में हम इसको टेक्नोलॉजी को जोड़ दें तो क्या हो जाता है, एडटेक। अगर मैं बायोटेक्नोलॉजी में या बायोलॉजी में अपनी टेक्नोलॉजी को जोड़ दूं तो वो क्या हो जाएगा, बायोटेक्नोलॉजी। तो आप देखेंगे हर फील्ड में टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हो रहा है और आने वाले टाइम में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एक बहुत बड़ा रोल प्ले करेगा हमारे फ्यूचर को शेप करने में। जैसे हमने देखा, अगर इसी से रिलेटेड गूगल हमने बात की थी, गूगल के द्वारा क्या लॉन्च किया गया है, बार्ड, बार्ड एआई रहेगा इनका। और ओपन एआई का कौन सा artificial intelligence chat platform launch किया गया था अभी, वो है चैट जीपीटी। इसमें किसको फंडिंग मिली है, माइक्रोसॉफ्ट से फंडिंग मिली। कितनी फंडिंग मिली, टेन बिलियन यूएस डॉलर की यहाँ पर फंडिंग मिली। और इसी की मदद से, चैट जीपीटी की मदद से ही अभी माइक्रोसॉफ्ट ने प्रीमियम टीम, प्रीमियम टीम सॉफ्टवेयर को निकाला, जहाँ पे वो कुछ अमाउंट चार्ज करते हैं जिसके बेसिस पे वो वेरियस फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करते हैं, जहाँ पे आपकी जो मीटिंग्स वगैरह होती हैं, शेड्यूल करनी होती हैं, नोट्स टेकिंग होती है, उस सबको ऑटोमेट किया गया। तो कमिंग बैक हम बात करें इसी के ऊपर यहाँ पर साइंस के लिए और स्पेस एक्सप्लोरेशन। अब जैसे स्पेस में कैसे हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को यूज़ कर पाएंगे, जैसे आपने देखा फॉर एग्जांपल लेके चलें जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप का, हमने देखा इस टेलीस्कोप ने 13.8 बिलियन पुरानी लाइट को कैप्चर करा। अब इतनी हम देख रहे हैं 13.8 बिलियन का डाटा अभी हमारे पास रिसीव हो चुका है, लेकिन उसको स्टडी कैसे करें इतने ज़्यादा डाटा को, इतने साल पुरानी लाइट, इतनी पुरानी लाइट, मतलब अभी 13.8 बिलियन का डाटा है जो हमें स्टडी करना है और हम इतना डाटा स्टडी नहीं कर सकते, ह्यूमन कैपेबिलिटी अभी नहीं है। लेकिन अगर हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात करें तो और क्वांटम टेक्नोलॉजीज़ की बात करें, हम बात करें डाटा साइंस की बात करें, अब हम देख रहे हैं डाटा का क्लाउड पे बहुत ज़्यादा रोल प्ले किया जा रहा है, तो इन चीज़ों को देखें तो इनमें हम इनकी मदद से जो ये डाटा है उसको स्टडी कर पाएंगे स्पेस में। अब जैसे मान लो कोई हमने एक सैटेलाइट भेजी जो अर्थ को मॉनिटर कर रही है, अर्थ को उसकी रेवोल्यूशन को मॉनिटर कर रही है, वो रिवोल्यूशन को, फिर मॉनिटर कर रही है कि कहाँ पर कितना क्लाइमेट कैसे हो रहा है, क्या चेंज हमें देखने को मिल रहा है। अभी आपने रिसेंट में सुना होगा सन का एक पीस ब्रेक हो गया। तो ये सारी चीज़ों में हम देखेंगे कहीं ना कहीं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज़ किया ही जाता है ताकि डाटा को सेग्रीगेट किया जा सके और एक अच्छे तरीके से प्रेजेंट किया जा सके। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। तो इसीलिए स्पेस में और ह्यूमन स्पेस एक्सप्लोरेशन में, साइंस में आगे वर्क करने के लिए अभी एक इंडिया और यूएस की civil space joint working group meeting हुई थी, जो कि इंडिया और यूएसए के बीच में हुई। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि कौन सा मीटिंग थी ये, कौन से नंबर की मीटिंग थी, कौन सा एडिशन था इस मीटिंग का, तो आठवीं एडिशन की ये मीटिंग रहेगी। Next, a renowned Telugu film maker and Padma awardee K Vishwanath, इनका रिसेंटली निधन हो गया फरवरी मंथ में। In which year did he receive Padma Shri award? किस संघ में उनको पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित किया गया था? पहली चीज याद रखेंगे, उनको in the field of art ये पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। पद्मश्री की बात करें हम तो पद्मश्री आपका फोर्थ हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड होता है। ठीक है, 1992 में के विश्वनाथ को पद्मश्री से सम्मानित किया गया था in the field of art. इनका निधन हो गया 92 की एज में। हैदराबाद तेलंगाना से ये बिलोंग करते हैं और यहीं पे इनका निधन हुआ। फिर इसी के साथ साथ याद रखेंगे, एक तो ये हो गया पद्मश्री, दूसरा याद रखेंगे दादा साहेब फाल्के अवार्ड, इनको इस अवार्ड से भी सम्मानित किया गया था। और जो दादा साहेब फाल्के अवार्ड होता है ये हाईएस्ट अवार्ड होता है in the field of cinema. ठीक है, और इनको 2016 में दादा साहेब फाल्के अवार्ड से सम्मानित करा गया था। तो इस क्वेश्चन का आंसर बनता है कि पद्मश्री कब मिला था इनको, तो 1992 में मिला था। नेक्स्ट, सेंट्रल गवर्नमेंट ने अभी रिसीव किया, has recently raised a minimum download speed of broadband connectivity. पहले जो ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी की मिनिमम स्पीड निर्धारित की गई थी सरकार के द्वारा वो थी 512 kbps, ठीक है, किलोबाइट्स पर सेकेंड। अब इसको बढ़ा के कितना कर दिया है, दो M B P S, two M B P S megabyte per second. आप देखेंगे फाइव जी जो हमारा आया ना, फिफ्थ जनरेशन ऑफ इंटरनेट, इससे जो कनेक्टिविटी है वो बहुत ज़्यादा इसकी स्पीड बढ़ जाएगी। आप देखेंगे थाउजेंड एम बी पी एस आपकी स्पीड भी कहीं कहीं जगह टच कर रही है। हंड्रेड एम बी पी एस तो नॉर्मली आपकी मिलती थी आपको अगर कहीं देखेंगे, अब आप देखेंगे तो हंड्रेड तो कुछ भी नहीं है, आपको ईजिली मिल जाती है। वन जी बी पी एस की भी स्पीड टच की जा रही है with the help of this fifth generation of internet. और फिफ्थ जनरेशन ऑफ इंटरनेट को लाने वाली पहली कंपनी कौन सी बनी थी फाइव जी को इंडिया में, वो थी एयरटेल। तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ बनता है two M B P S minimum download broadband connectivity की स्पीड कर दी गई है गवर्नमेंट के द्वारा। Lahari Bai emerged as a real brand ambassador of the coarse grains in tribal dominated Dindori district of डैश। तो डिंडोरी डिस्ट्रिक्ट में अभी रिसेंटली लाहरी बाई ये एक रियल ब्रांड एम्बेसडर बन के सामने आई है फॉर द ग्रेन, जो मिलेट वहाँ पे कल्टीवेशन एंड रिसर्च चल रही है उसके ऊपर जो बात की गई वहाँ पर एक रियल वीमेन एक एम्बेसडर के तौर पे ये सामने आई है। अगर हम बात करें मिलेट्स की तो अगर आपको पता ही होगा 2023 को international year of the millets घोषित कर दिया गया है। किसके द्वारा? प्राइम मिनिस्टर मोदी के द्वारा। और कब ये किया गया था? 2018 में इन्होंने इसको international year of the millets घोषित कर दिया था। ठीक, और इसीलिए हम जानते हैं कि अब आप देखेंगे मिलेट्स को बेसिकली क्यों इतना बात की जा रही है मिलेट्स के ऊपर, क्योंकि ये एक ग्रेन है जो कि बहुत ईजिली ग्रो की जा सकती है। काफ़ी एरिड रीजन्स में भी इसको ग्री किया, ग्रो किया जा सकता है, जहाँ पर आप देखेंगे बहुत हार्श वेदर होता है वहाँ पे भी इसको ग्रो किया जा सकता है। एंड ये काफ़ी न्यूट्रिशियस एंड फाइब्रस फूड होता है। ऑलराइट, तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन होगा कि अभी रिसेंटली लाहरी बाई ये एक ब्रांड एम्बेसडर के तौर पे निकल के सामने आई हैं। ये किस डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करती हैं? ये बिलोंग करती हैं आपके डिंडोरी डिस्ट्रिक्ट से। किस स्टेट में है डिंडोरी डिस्ट्रिक्ट? ये मध्य प्रदेश में है। और इसके साथ साथ एक और क्वेश्चन पूछ लेगा कि किस ट्राइब से ये बिलोंग करती हैं, बताइए। ये रहेगा बायगा ट्राइब, बायगा ट्राइब से ये बिलोंग करती हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट अगर मैं आपसे कुछ इंपॉर्टेंट डेज पूछूं, जैसे हमने देखा था इंडियन कोस्ट गार्ड डे, ये कब ऑब्जर्व किया जाता है? 1 फरवरी को, तो ये हम फेब के देख रहे हैं। ठीक है, फिर हम बात करते हैं 1 से 7 फेब हम क्या ऑब्जर्व कर लेते हैं? World interfaith harmony week. World interfaith harmony week हम ऑब्जर्व करते हैं। 2 फरवरी को हम ऑब्जर्व करते हैं वर्ल्ड वेटलैंड्स डे। इसकी थीम याद रखेंगे, it's time for wetland restoration, ये आपकी थीम रहेगी वर्ल्ड वेटलैंड्स डे की, इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। फिर इसी के साथ साथ अगर पूछे international day of human fraternity, ये आपका 4 फरवरी को ऑब्जर्व किया जाता है, international day of human fraternity. Fraternity होता है भाईचारा, और इसी के लिए मतलब सबको मिलजुल के रहना चाहिए, ये अवेयरनेस क्रिएट कराने के लिए ही ये डे ऑब्जर्व किया जाता है। और यहाँ पे एक मोटो रहता है जो आपको याद रखना है, वो है हार्मनी इन डिफरेंस, मतलब सब अलग हैं लेकिन फिर भी हमें मिलजुल के रहना चाहिए। 4 को ही एक और याद रखेंगे, वर्ल्ड कैंसर डे 2023 के लिए जो थीम रहेगी वो है close the care gap. Even आपने देखा होगा, अभी न्यूज़ में पढ़ा होगा कुछ टाइम पहले, कैंसर को डिफीट करने के लिए भी मेडिसिन डेवलप की जा चुकी हैं, उनके ट्रायल सक्सेसफुल रहे हैं। तो international day of human fraternity और वर्ल्ड चाइल्ड डे आपका 4 फरवरी को याद रखेंगे, और वर्ल्ड कैंसर डे आपका 4 फरवरी को याद रखेंगे। ठीक है, नेक्स्ट आ जाता है name the company that has recently introduced drone technology in coal mines by launching Vihangam web based portal. अब देखो ड्रोन्स आज की टाइम पे आप देखेंगे ड्रोन्स का बहुत ज़्यादा यूज़ बढ़ गया है, हर फील्ड में ड्रोन्स यूज़ किया जा रहा है। डिफेंस सेक्टर में आप देखेंगे, ट्रांसपोर्ट सेक्टर में अगर आपको गुड्स को इधर से उधर लॉजिस्टिक्स में लेके जाना, उसमें आप ड्रोन्स को देखेंगे, ठीक है। और इसकी मदद से क्या हो रहा है, इवन एग्रीकल्चर सेक्टर में आप देखेंगे कि इसको स्प्रे करने के लिए चाहे पेस्टिसाइड हो चाहे इरिगेशन पर्पज से हो, बहुत ज़्यादा यूज़ किया जा रहा है। इवन अभी जो वॉर चल रही है, वॉर में आपने देखा रशिया के द्वारा ड्रोन्स यूज़ किए गए थे ईरान के to fight in the war against Ukraine. तो ये एक वेपन की तरह भी यूज़ किया जा रहा है और इंडिया काफ़ी हेवीली बेट कर रहा है ड्रोन्स की टेक्नोलॉजी पे आने वाले टाइम में। और हमने देखा था कि सरकार ने ड्रोन्स का जो इम्पोर्ट है ना उसको भी बंद कर दिया है कि आपको ड्रोन्स परचेज करना है तो आप इंडिया में ही परचेज करो। ऐसे ही अभी रिसेंटली कोल माइंस को मॉनिटर करने के लिए, क्योंकि आप ड्रोन्स को उड़ाते हैं आप इजीली रिकॉर्ड कर सकते हैं कहाँ पे क्या हो रहा है, आप जो अलग-अलग जगहें हैं वहाँ पर खुद ना प्रेजेंट होकर ड्रोन्स की मदद से जा सकते हैं, और कैमरा होता है तो आप देखेंगे रिकॉर्डिंग भी ईजिली हो जाती है। तो इसीलिए इसी पर्पज़ के लिए आप देखेंगे कि कोल माइंस को मॉनिटर करने के लिए ही अभी एक ड्रोन बेस्ड टेक्नोलॉजी डेवलप की और उसके लिए विहानगम जो कि एक वेब बेस्ड पोर्टल है ये लॉन्च किया गया। पूछा जा रहा है किस फील्ड के द्वारा ये किया गया, किसके द्वारा किया गया है, तो महानदी कोल फील्ड्स लिमिटेड के द्वारा आपको ये देखने को मिलेगा। नेक्स्ट आ जाता है name the Indian company that was included in the list of the world's most admired companies of 2023 by Fortune magazine in Feb 2023। Most admired companies, इसमें क्या होता है कि जहाँ पे वर्क कल्चर कैसा है, जो आपके बड़े-बड़े पोस्ट पर लोग होते हैं, चेयरमैन हो गए, आपके जो डिप्लोमेट्स होते हैं, फिर आप देखेंगे यहाँ पर जो भी बिजनेस एग्जीक्यूटिव्स होते हैं, एनालिस्ट होते हैं, वो एनालाइज करते हैं कि कैसा वहाँ पर एक कल्चर है और कैसा कॉर्पोरेट रेपुटेशन है उस कंपनी की। तो अभी देखेंगे Tata consultancy service TCS is included, इसको इंक्लूड करा गया था in the twenty fifth edition of the Fortune magazines of world's most admired companies में ऐड किया गया, तो आंसर हो गया टीसीएस। लेकिन अगर पूछा जाए टॉप पर किसने किया, किसने टॉप किया इस लिस्ट में, फर्स्ट पोजीशन पे कौन रहा, वो रहेगा एप्पल। एप्पल ने टॉप किया और सेकंड पोजीशन पे आप देखेंगे यहाँ पर अमेजॉन एंड माइक्रोसॉफ्ट, ये दोनों इस सेकंड पोजीशन पे रही in the world's most admired companies की लिस्ट में। और यहीं पर देखेंगे तो एप्पल पिछले 16 सालों से top the list for the 16 consecutive years. Next, according to global leader approval survey that was released by Morning Consultant in Feb, who became the most popular leader of the world for the second consecutive year with a 78 approval rating. 78% approval rating के साथ दूसरी बार लगातार किनको, किन्होंने टॉप किया एज द वर्ल्ड्स या ग्लोबल लीडर अप्रूवल की तरीके से, या फिर वर्ल्ड के मोस्ट पॉपुलर लीडर के तौर पे कौन सामने आए हैं, वो है इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी। और ये देखा जाता है कि इंडिया की पोजीशन कितनी ज़्यादा स्ट्रांग है इंटरनेशनल लेवल पे। जब वर्ल्ड का मोस्ट पॉपुलर लीडर जो सामने आता है कि उनकी रेटिंग सबसे ज़्यादा हो, तो उस कंट्री को हम देखते हैं कि एज अ सिग्निफाई, जैसे यूएसए को देखते थे तो यूएसए के में क्या होता था, जब भी पूरे वर्ल्ड को पता होता था कि यूएसए में कौन नया लीडर है, कहाँ से लीडर इमर्ज होके आ रहा है। हम देखते थे अरे वहाँ पर जो बाइडन लीडर बन गया या फिर डोनाल्ड ट्रंप लीडर बन गए हैं या फिर ओबामा के बारे में हमने पढ़ा था। तो इनका बहुत ज़्यादा ध्यान रखा जाता था क्योंकि ये टॉप पे कंट्रीज होती हैं और ये कंट्री ग्लोबल एक पावर बनती है। तो ऐसे ही इंडिया को जब प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी वर्ल्ड के ग्लोबल लीडर निकल के सामने आ रहे हैं with 78% approval rating for the second time, तो ये दर्शाता है कि इंडिया का जो फ्यूचर है एक इंटरनेशनल लेवल पे और ग्लोबल लीडर बनने के तौर पे बहुत एक अच्छी दिशा में दिख रहा है। ठीक है, और यहीं पे अगर मैं बात करूं जो बाइडन की, तो जो बाइडन का जो यहाँ पे रेटिंग थी वो कितनी थी, सिर्फ 40% की हमें अप्रूवल रेटिंग देखने को मिली। Next, the Ministry of Communication has approved the conversion of 16,000 crore rupees in accrued interest on deferred adjust gross revenue dues debt ridden Vodafone India into equity. मतलब कुछ 16,133 करोड़ रुपए का जो लोन था सरकार को वोडाफोन इंडिया से लेना था, उसको क्या कर दिया गया है, इक्विटी में कन्वर्ट। अब क्या है, government of India largest share holder बन गई है वोडाफोन इंडिया में, और ये 33% शेयर होल्डर बन गई हैं यहाँ पर वोडाफोन इंडिया में। ठीक है, तो मतलब जैसे कोई बाय कर लेता है स्टेक को, ऐसे सरकार का जो लोन था उन्होंने इसको इक्विटी में कन्वर्ट कर दिया और उस कंपनी को बोला अब हमारे पास आपकी 33% कंपनी रहेगी। Next, in Feb, Union Minister of Youth Affairs and Sport Anurag Singh Thakur and the Lieutenant Governor of Jammu and Kashmir Manoj Sinha, इन्होंने लॉन्च किया एक mascot, theme song and jersey for which edition of Khelo India Winter Games जो कि गुलमर्ग जम्मू एंड कश्मीर में हुए थे। तो गुलमर्ग जम्मू एंड कश्मीर में सबसे पहले तो याद रखेंगे कौन से एडिशन के आपके खेलो इंडिया विंटर गेम्स हुए थे, तो ये याद रखेंगे थर्ड एडिशन के आपको खेलो इंडिया विंटर गेम्स देखने को मिले थे। कहां पर हुए थे? गुलमर्ग में हुए थे, लोकेशन याद रखेंगे। ठीक, फिर इनको रिसेंटली यहां पर एक थीम सॉन्ग, जर्सी और एक मैस्कॉट भी लॉन्च किया गया है। तो अगर मैस्कॉट की बात करें तो याद रखना, मैस्कॉट ऐसे पूछ लेंगे कि खेलो इंडिया विंटर गेम्स का जो मैस्कॉट लॉन्च किया गया है वो क्या नाम है, क्या है मैस्कॉट, तो वो एक स्नो लेपर्ड है। ठीक है, स्नो लेपर्ड लॉन्च किया गया जो कि मैस्कॉट रहेगा। यहाँ पर कितने इवेंट्स होंगे? 9 इवेंट्स होंगे गेम्स के, और कुछ 1500 से भी ज्यादा हमें यहाँ पे पार्टिसिपेंट्स देखने को मिल रहे हैं from across India. Next, Vani Jairam, veteran singer and Padma Bhushan awardee, इनका रिसेंटली निधन हो गया है। She was honoured with Padma Bhushan award in the field of arts. किस साल में? तो याद रखेंगे उनको पद्मा भूषण अवार्ड से सम्मानित किया गया था इसी साल 2023 में in the field of art. और जो आपका ये पद्मा भूषण है ये थर्ड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है ऑफ इंडिया। इनका निधन चेन्नई तमिलनाडु में हो गया at the age of 78।
नेक्स्ट, तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ बनता है option fourth. Moving on, who is the current president of United Nations General Assembly? United Nation General Assembly के करंट प्रेसिडेंट कौन है? कसाबा क्रोसी। ये करंट प्रेसिडेंट है यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के। नेक्स्ट हम बात करते हैं एक ट्राइलेटरल फ्रेमवर्क की, जो कि अभी इंडिया, यूएई एंड फ्रांस के बीच में साइन किया गया है। और इस फ्रेमवर्क के अंदर हम देखेंगे जो आने वाली टेक्नोलॉजी है, देखो डिफेंस एक बहुत इंपॉर्टेंट सेक्टर रहता है एक इंटरनेशनल लेवल पे। डिफेंस, हम एनर्जी की बात कर रहे हैं क्योंकि हमारी जो वर्ल्ड है आप देखेंगे अभी एक ट्रांजिशन फेज में है from non renewable sources of energy to renewable sources of energy, और क्लाइमेट चेंज को टैकल करने के लिए हमें रिन्यूएबल सोर्सेज ऑफ एनर्जी पे शिफ्ट करना ही पड़ेगा। इसीलिए आप देखेंगे इस दौड़ में एनर्जी का कॉपरेशन बहुत ज़रूरी है, ठीक है। और इसी के साथ साथ फिर आ जाता है टेक्नोलॉजी भी साथ साथ रहेगी ही रहेगी, आप देखेंगे तो कौन रहेंगे, यूएई, फ्रांस और इंडिया के ने ये ट्राइलेटरल कॉपरेशन साइन किया। Next, name the union ministry जिन्होंने रिसेंटली लॉन्च किया सेव वेटलैंड कैंपेन, जो कि एक कैंपेन है structured on a whole of society approach for wetland conservation. Wetland conservation के लिए अभी किन्होंने ये एक लॉन्च किया सेव वेटलैंड कैंपेन, जरा बताइए उनका नाम, वो रहेंगे भूपेंद्र यादव जी, जो कि हमारे union minister of environment forest and climate change है। तो इससे क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकता है कि किस मिनिस्ट्री के द्वारा ये आपका लॉन्च किया गया है, तो ministry of environment forest and climate change के द्वारा इसको लॉन्च किया गया। Next, according to the International Energy Agency IEA की रिपोर्ट के हिसाब से life mission of India L I F E, lifestyle for environment initiative, I repeat lifestyle for environment, ये एक इनिशिएटिव है इंडिया का। अगर इंडिया के लाइफ के हिसाब से वर्ल्ड प्ले करेगी, वैसे उसको फॉलो करेगी और उस हिसाब से चलेगी, तो आने वाले सालों में हम देखेंगे 440 बिलियन डॉलर सेव करेगी पूरी दुनिया बाय 2030। ठीक है, यहां पर हम देखेंगे इनिशिएटिव है life lifestyle for environment initiative, जो कि एक इनिशिएटिव अडॉप्ट किया गया है world by by G twenty के हिसाब से। यहाँ पर क्या है कि हम कार्बन एमिशंस को कम करेंगे, और जो मैंने आपको यहाँ पर बताया कि हमारा मेन मोटिव क्या रहेगा, नॉन रिन्यूएबल सोर्सेज से रिन्यूएबल सोर्सेज ऑफ एनर्जी पे शिफ्ट करना और कार्बन को एटमॉस्फेयर से रिड्यूस करना। कार्बन को हमें एटमॉस्फेयर से रिड्यूस करना है और इसके लिए पैसा खर्च होगा, और वो पैसा हम कहाँ से जनरेट करें, कैसे जनरेट करेंगे, और वो पैसा कहीं ना कहीं हमें सेव भी करना पड़ेगा। और आप देखेंगे तो आने वाले 6 से 7 सालों में बोला गया इस रिपोर्ट के हिसाब से बाय आईईए की हम पूरी अर्थ बाय 2030 440 बिलियन डॉलर सेव कर सकते हैं अगर हम इंडिया का लाइफस्टाइल फॉर एनवायरनमेंट इनिशिएटिव को फॉलो करें। फिर से हम देखेंगे कि इंडिया की पोजीशन इंटरनेशनल लेवल पे कितनी स्ट्रांग है।
नेक्स्ट, परवेज मुशर्रफ, इनका रिसेंटली निधन हो गया है। ये फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं कहाँ के? पाकिस्तान के। Next, when was the United Nations International Day of Zero Tolerance for Female Genital Mutilation observed? ये कब ऑब्जर्व किया गया था? ये ऑब्जर्व किया जाता है तो याद रखेंगे 6 फरवरी को हर साल हम UN International Day for Zero Toleration for Female Genital Mutilation को ऑब्जर्व करते हैं। थीम क्या रहेगी? Partnership with men and boys to transform social and gender norms to end female genital mutilation. ये जो थीम है किसके द्वारा लॉन्च की गई थी? United Nations Population Fund and UNICEF. ये यूनिसेफ का ही डिपार्टमेंट होता है, इनके द्वारा बेसिकली मिलके लॉन्च किया गया था। नेक्स्ट आ जाते हैं, in which city United Nations Population Fund was headquarter. कहां पर इनका हेडक्वार्टर रहेगा? तो न्यूयॉर्क में इनका हेडक्वार्टर है। न्यूयॉर्क में यूनाइटेड नेशंस का हेडक्वार्टर है, यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम का हेडक्वार्टर है, पेरिस में आपका यूनेस्को का हेडक्वार्टर है और पेरिस में याद रखेंगे 2024 में आपके ओलंपिक गेम्स भी होंगे। नेक्स्ट, नेम द कंट्री जिसने अभी रिसेंटली कोलैबोरेट किया यूरोपियन यूनियन के साथ to set up 3 working groups under Trade Technology Council. Trade Technology Council के साथ के ऊपर काम करने के लिए यूरोपियन यूनियन ने अभी किसके साथ टाई अप किया? इंडिया के साथ टाई अप किया। और ये जो एक बोला है ना कि 3 वर्किंग ग्रुप सेटअप किए गए, वो 3 वर्किंग ग्रुप्स क्या रहेंगे? एक तो रहेगा आपका digital governance and digital connectivity के लिए, दूसरा रहेगा आपका क्लीन एनर्जी के ऊपर, और तीसरा रहेगा आपका ट्रेड इन्वेस्टमेंट कि कहां पर कैसे इन्वेस्टमेंट करें और क्या ज़्यादा बेटर रहेगा। तो इन तीन चीज़ों पे वर्क करने के लिए ईयू ने इंडिया के साथ टाई अप किया। नेक्स्ट, किस ऑर्गेनाइजेशन ने भी रिलीज की Asian Economic Integration Report, Trade, Investment and Climate Change in Asia Pacific, with key findings that greener trade and investment play a major role in tackling climate change in Asia and Pacific. ये रिपोर्ट किसके द्वारा? एशियन डेवलपमेंट बैंक के द्वारा इस रिपोर्ट को रिलीज करा गया था। ठीक है, अगर इसी के साथ साथ अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए तो जरा बताओ, वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक ये रिपोर्ट किसके द्वारा रिलीज की जाती है? आईएमएफ के द्वारा रिलीज की जाती है। ठीक है, वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक। और आईएमएफ ही आपका एक और रिपोर्ट रिलीज करता है, वो है ग्लोबल फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट। फिर यहाँ पे वर्ल्ड बैंक के द्वारा एक रिपोर्ट रिलीज की जाती है, वो है ईज ऑफ डूइंग बिजनेस। फिर अगर बात करूं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, ये रिलीज करते हैं मॉनेटरी पॉलिसी को। ऐसे ही वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम WEF के द्वारा रिलीज की जाती है ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट। तो देखते हैं, वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिलीज करता है, आईएमएफ रिलीज करता है आपका वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक और global financial stability report. World Bank release करता है ease of doing business, RBI release करता है मॉनेटरी पॉलिसी और वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम रिलीज करता है आपका ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट। अगर ऐसे ही मैं पूछ लूं ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स किसके द्वारा रिलीज की जाता है? यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम के द्वारा।
Next, which country is the first World Trade Organization member जिन्होंने फॉर्मली एक्सेप्ट किए हैं नए agreement on fisheries subsidies. Fisheries subsidies के ऊपर नए एग्रीमेंट को अभी रिसेंटली एक्सेप्ट करने वाली वो पहली कंट्री कौन सी बन गई है, ये पूछा गया आपसे। तो देखो ये जो आपका वर्ल्ड ट्रेड एग्रीमेंट था ना फिशरीज सब्सिडीज पे, इसको अडॉप्ट किया गया था 17 जून को 2022 में at the twelfth ministerial conference जो कि जिनेवा स्विट्जरलैंड में हुई थी। और ये जो पहली कंट्री बन गई है वो है आपकी स्विट्जरलैंड ही। नेक्स्ट, उस बैंक का नाम बताओ जिन्होंने भी पार्टनर किया जियोजीत फाइनेंशियल सर्विसेज के साथ to launch wealth management platform. एक वेल्थ मैनेजमेंट प्लेटफॉर्म ये क्या होता है कि जो पैसा होता है लोगों का उसको कैसे कहां पर इन्वेस्ट करें, कहां पर हमें बेटर रिटर्न्स मिलेंगे, क्या रियल एस्टेट हम बाय कर सकते हैं, उस पैसे को हम कैसे ग्रो करेंगे with a period of time. इसीलिए ये वेल्थ मैनेजमेंट प्लेटफॉर्म्स खोले जाते हैं, कंपनीज होती हैं जो लोगों का पैसा इन्वेस्ट करती है। तो किस बैंक ने अभी पार्टनर किया है जियोजीत फाइनेंशियल सर्विसेज के साथ to launch a wealth management platform, वो रहेगा साउथ इंडियन बैंक। किस कंपनी ने अभी रिसेंटली लॉन्च किया इंडिया का पहला fintech platform to support cross border UPI payment. Cross border UPI payments को सपोर्ट करने के लिए, इसको लॉन्च करने के लिए किस फिनटेक प्लेटफॉर्म के द्वारा ये लॉन्च किया गया, फोन पे। अब क्या है, यूपीआई में क्या होता है, अगर आपका फोन नंबर आपके बैंक अकाउंट से लिंक है, ठीक है, तो आप उसकी मदद से कहीं पे भी क्यूआर कोड जो होते हैं उसको स्कैन करके पेमेंट कर सकते हैं। और यही फैसिलिटी अब इंटरनेशनली मल्टीपल कंट्रीज को भी प्रोवाइड की गई है। जैसे अगर देखें UAE, Singapore, Mauritius, Nepal and Bhutan, यहाँ पर इनका काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट देखने को मिलेगा कि यहाँ पर यूपीआई शुरू हो जाएगा। इवन टेन प्लस कंट्रीज में ऑल ओवर द वर्ल्ड हम देखेंगे कि यूपीआई का यूज स्टार्ट हो गया है। एनपीसीआई के द्वारा 2000 को एक करेक्शन है, मैंने पहले एनपीसीआई बताया था, उसको चेंज कर लेंगे। एनपीसीआई 2008 में आया था और यूपीआई लॉन्च किया गया था 2016 में। ऑलराइट, इसको करेक्ट कर लेंगे। Next, name the payment bank जिनके द्वारा बिज खाता लॉन्च किया गया, जो कि एक करंट अकाउंट है with unlimited transaction for small merchant and business platforms in India. तो ये बिज खाता किसके द्वारा लॉन्च किया गया, एयरटेल पेमेंट्स बैंक के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है, जहां पे जीरो मिनिमम बैलेंस रिक्वायरमेंट रहेगी। Next, K Satyanarayan Raju was appointed as the managing director and chief executive officer किस बैंक के, केनरा बैंक के इनको एमडी एंड सीईओ अपॉइंट किया गया है। नेक्स्ट आ जाता है name the Indian Institute of Technology जिन्होंने रिसेंटली एक एमओयू साइन किया इसरो के साथ ताकि एक्सटेंडेड रियलिटी पे वर्क किया जा सके in the human space flight programme. अब जैसे देखो आपको याद हो तो चंद्रयान मिशन जाएगा, ठीक है, तीन एस्ट्रोनॉट्स को भेजने की बात की गई यहाँ पर, तो उनको ट्रेन करने के लिए, और हम जानते हैं artificial augmented reality, virtual reality, extended reality, इनकी मदद से आप एक ऐसा सिनेरियो डेवलप कर सकते हैं जिसकी मदद से जो एस्ट्रोनॉट्स हैं उनको एकदम ऐसा लगेगा जैसे वो स्पेस में है और उनकी वहाँ पे ट्रेनिंग प्रोवाइड की जा सकती है with the help of simulations. ये सिमुलेशंस बना के इनकी मदद से यहाँ पर ट्रेन किया जा सकता है एस्ट्रोनॉट्स को। तो किस आईआईटी ने, तो आईआईटी मद्रास ने एक एमओयू साइन किया इसरो के साथ ताकि एक्सटेंडेड रियलिटी रियलिटी पे वर्क किया जा सके in the Indian human space programme, human space flight programme. Next है, which company recently launched a plan to launch an artificial intelligence powered chatbot called Bard. अभी हमने देखा बार्ड किसका है, गूगल का। ओपन एआई ये किसका है, इसके द्वारा क्या लॉन्च किया गया है, चैट जीपीटी। कंफ्यूज नहीं होना है, माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा चैट जीपीटी नहीं लॉन्च किया गया है, लॉन्च किया गया है ओपन आई के द्वारा। माइक्रोसॉफ्ट ने तो इन्वेस्टमेंट करी है चैट जीपीटी में, और कितनी इन्वेस्टमेंट करी है, दस बिलियन डॉलर की। चैट जीपीटी को यूज करते हुए ही माइक्रोसॉफ्ट ने अपने प्लेटफॉर्म एज पे, जो माइक्रोसॉफ्ट एज है उसको बेटर किया है, वहां पर अलग-अलग सर्विसेज प्रोवाइड की गई हैं, ठीक है, उसको इनकॉर्पोरेट करते हुए। नेक्स्ट नेक्स्ट है, who is the current controller and auditor general of India. कौन है इंडिया के सीएजी? वो रहेंगे आपके गिरीश चंद्र मुर्मू जी, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, मार्क करेंगे। और इन्हीं के द्वारा भी अनाउंस किया गया कि इंडिया का जो एम रहेगा वो क्या है, इंडिया का जो एम रहेगा वो क्या है, 2025 तक पाँच ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी को अचीव करना, जिसमें से यूपी ने बोला कि एक ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी तो हम प्रोवाइड करेंगे। नेक्स्ट, तो दोस्तों ये था हमारा सेशन। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट करके ज़रूर बताना। I know session बहुत अच्छा गया आज का दोस्तों, तो अगर पसंद आ रहा है तो मैं मैक्सिमम टू मैक्सिमम कमेंट देखना चाहता हूँ और मैक्सिमम टू मैक्सिमम लाइक देखना चाहता हूँ, जिससे हमें पता लग सके कि हमारी वीडियो बच्चों को पसंद आ रही है और आपको कुछ भी सीखने को मिला हो, चाहे आज को आपको एक नई इन्फॉर्मेशन सीखने को मिली हो, तो ये एक बहुत बड़ा अचीवमेंट होता है। इसी के लिए आप हमें लाइक they सकते हैं, एक अचीवमेंट के लिए एक लाइक, दो बार लाइक मत करना, लाइक खराब हो जाता है, लाइक का फिर वो मीनिंग नहीं रहता। एक बार लाइक ज़रूर दे के जाएंगे आज जो जो हमारी वीडियो देखेंगे, and maximum to maximum comment and like चाहिए हमें आज, ठीक है। दैट्स ऑल फ्रेंड्स. और अगर इसी के अलावा आप हमारी वीडियोस देखना चाहते हैं तो current affairs by Vikas Rana आप यूट्यूब पे सर्च कर सकते हैं, आपको हमारी वीडियो मिल जाएंगी। बहुत अच्छा कंटेंट हम डेली बेसिस पे प्रोवाइड करते हैं। इवन डेली अगर आप करंट अफेयर्स देखेंगे ना, आपको बहुत सारी चीज़ें तो ऐसे याद हो जाएंगी। इसके अलावा हम मंथली करंट अफेयर्स भी अपलोड करते हैं एंड टॉपिक वाइज भी करंट अफेयर्स अपलोड किए जाते हैं, जहाँ पे आप देखेंगे Multiple topics, national affairs, international affairs, sports, defence, important news, important days, ये सारी काफ़ी हेल्पफुल रहेंगी। So that's all for the day friends. और अगर क्विज अटेम्प्ट करनी हो तो कैरियर्स क्लाउड एप्लीकेशन पे जाके कर सकते हैं। Thank you and have a nice day.
That's all for the day friends. ये हमारी वीडियो थी। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, आप टेलीग्राम चैनल पे जाके हमें फॉलो कर सकते हैं। एंड इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है या तो पेमेंट में या हमारे कोर्सेज के साथ, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं एट द नंबर 7677333862, या फिर आप हमारी मेल आईडी पे हमें मेल कर सकते हैं एंड I will make sure कि आपकी जो प्रॉब्लम है उसको जल्दी से जल्दी सॉल्व किया जाए। इसी के साथ साथ आप हमारे इंस्टाग्राम हैंडल AffairsCloud underscore official को फॉलो कर सकते हैं। कोड और याद रखना वो है विकास 10। अगर आपको 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट चाहिए तो आप विकास 10 का कोड यूज कर सकते हैं। आपको क्रैक 10 के अलावा 10% का डिस्काउंट यहाँ पे मिलेगा। और इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी इश्यू आ रहा है हमारी एप्लीकेशन से रिलेटेड, वेबसाइट से रिलेटेड, या आपका कोर्स परचेज नहीं हो रहा, या आपका कोर्स परचेज हो गया, पैसे कट गए हैं, या कोई भी इशू आ रहा है, तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं एट द नंबर 9677333862, या फिर आप मेल कर सकते हैं support@affairscloud.com पे। एंड आई मेक श्योर हमारा रिप्रेजेंटेटिव आपको जल्दी से जल्दी आपको रीच करेगा एंड आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा। That's all for the day friends. I hope you enjoyed the session and you can follow us on the YouTube channel as well as apart from YouTube channel, you can go and follow us at AffairsCloud Telegram channel. And if you have any queries related to the content or the of courses offered to you or the payment which you did on the application, you can contact us on the number provided, that is 7677333862. Apart from this friends, you can follow us on the Facebook as well as on Instagram handle, that is AffairsCloud underscore official. In the end friends, if you use a code that is Vikas10, you will be getting an additional extra 10% discount by using this code Vikas10. Also, if you have any problem regarding the course purchase, any problem regarding to our application, you can contact us on the mobile number, that is 9677333862. And if you want to mail us, you can also mail us on support@affairscloud.com, and I assure you that our representative from us will be contacting you soon and resolving your issue.